जय माता दी दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि अष्टमी नवमी की पूजा और नवरात्रि में जो भी आप पूजा करने वाले हैं उसमें क्या क्या सामग्री आपको चाहिए पड़ेगी, बहुत ही ज़रूरी चीज़ें जो आपको बहुत असेंशियल रहेंगी। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पर मैंने सुहाग का सामान माता रानी के लिए रखा हुआ है, चुनरी है, माता की पोशाक है और यहाँ पर मैंने कुछ जेवर रखा हुआ है। तो आप चांदी की बिछिया पायल भी रख सकते हैं या फिर सोने की कोई भी छोटी चीज़ भी रख सकते हैं, दोनों का महत्व बहुत होता है। ये चीज़ें ज़रूर रखना चाहिए। आर्टिफिशियल माता रानी को बिल्कुल भी ना चढ़ाएं। बहुत सारे लोग बिछिया जो होते हैं वो आर्टिफिशियल रख देते हैं, बिल्कुल भी ना रखें। जैसे आप खुद पहनते ओढ़ते हैं वैसे ही माता रानी को भी हमें चढ़ाना चाहिए। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पर हमें कलावा चाहिए, नारियल चाहिए कलश के लिए, और यहाँ लौंग इलायची बहुत ज़रूरी है, सिंदूर और दीपक जलाने के लिए, इत्र, धूप और फूलबत्ती जो हम बाती जलाते हैं, और लंबी वाली बाती अखंड ज्योति के लिए, ये सभी चीज़ें हमें चाहिए। पंचमेवा चाहिए, चना गुड़ का प्रसाद बहुत प्रिय होता है माता रानी को, तो वो ज़रूर लगाएं। हवन का सामान चाहिए, मिश्री है, साबुत चावल है, जल रखने के लिए छोटी सी आप ग्लास या कटोरी रख लें। मिश्री रखी हुई है मैंने यहाँ पर, और यहाँ कपूर की आरती हम करेंगे और कपूर ही अपने हवन में डालेंगे। माता का जो है पाठ करने के लिए सप्तशती या दुर्गा चालीसा आप निकाल कर रख लें, जिससे कि आप भूले ना। बिछाने के लिए हमें एक वस्त्र चाहिए, नया हो तो बहुत अच्छा रहेगा, अगर पुराना है तो आप थोड़ा सा गंगा जल छिड़क सकते हैं। और एक छोटी सी चुनरी भी मैंने रखी हुई है जो कि हम दीपक, हमारे जो नारियल है उस पर अच्छे तरीके से बांध कर उसको कलश के ऊपर रखेंगे। कलश के लिए हमें जल चाहिए और यहाँ अखंड ज्योति के लिए हमें दीपक चाहिए, बहुत बड़ा सा दीपक चाहिए पड़ेगा, नहीं तो आप एक काम भी कर सकते हैं कि आप मिट्टी का दीपक ले लें बड़ा वाला, और उसको थोड़ा सा एक दिन पहले पानी में भिगो कर रख दें, जिससे कि वो जितना भी पानी है उसको सोख लेता है, फिर वो तेल को नहीं सोखता है, इसीलिए आपको थोड़ा सा उसको साफ़ कर लेना चाहिए। और यहाँ पर सभी चीज़ें जो हैं ये माता रानी की पूजा के लिए हैं, और माता रानी के जो सिंहासन है उस पर बिछाने के लिए भी वस्त्र आप ज़रूर रख लें नए वाले। और ये आप देख सकते हैं मैं सभी चीज़ें जो रखी हैं वो बहुत ही ज़रूरी हैं। यहाँ पर मैंने मेवे भी रखे हैं और पंचमेवे भी रखे हैं, जो भी आपके पास हो वो आप ज़रूर चढ़ाएँ। और यहाँ पर फल रखेंगे, फल हमेशा गुच्छे में चढ़ाना चाहिए, कभी भी एक फल नहीं चढ़ाना चाहिए, दो पाँच इस तरीके से फल चढ़ाना चाहिए हमें। यहाँ पर दुर्गा सप्तशती अगर आपके पास है तो बहुत ही अच्छा रहेगा। माता की पूजा करने के बाद आप दुर्गा सप्तशती के 108 नाम जरूर बोल लें। यहाँ पर दूसरे तीसरे नंबर के पेज पर आपको दुर्गा सप्तशती के नीचे यहाँ पर आपको 108 नाम माता के मिल जाएंगे।
माता के नाम बोलना बहुत अच्छा होता है और बहुत कम समय लगता है। अगर आपको कहीं ऑफिस जाना है, बाहर जाना है या फिर आपको समय नहीं है बच्चों के कारण, तो माता के 108 नाम बहुत फटाफट बोल जाते हैं, तो वो ज़रूर बोलें आप, पूरे 9 दिन बोलें, आपको बहुत फल प्राप्त होगा, आपको अलग से एक शांति मिलेगी। और ये जो लौंग हमें चढ़ानी है वो फूल वाली लौंग चढ़ानी है, ध्यान रखें साबुत लौंग होनी चाहिए। लौंग इलायची का प्रसाद माता को चढ़ाया जाता है, माता बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं और ये लौंग इलायची हवन में भी डाली जाती है। तो पूरी पूजा तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर ही दी है कि बिना कलश के और कलश के साथ कैसे पूजा की जाती है, तो वो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। बहुत ही सरल विधि मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है। नारियल का ध्यान रखेंगे, पानी वाला नारियल लेंगे आप और जो उसका मुंह होता है वो आपको ऊपर के साइड रखना है, इस इस तरीके से आपको रखना चाहिए। तो और ये आपको पूरी चीज़ें पहले से व्यवस्था करनी चाहिए जिससे कि आप उस दिन परेशान ना हो, क्योंकि सुबह सुबह का मुहूर्त है कलश स्थापना का। तो इस तरीके से ये सामग्री हमें चाहिए पड़ेगी। और अब मैं आपको बताती हूँ कि नवमी अष्टमी के दिन आपको क्या सामान चाहिए। अष्टमी नवमी के दिन यही सामान चाहिए, बस हमें पान चाहिए अलग से, पान का पत्ता, और यहाँ हलवा पूरी का प्रसाद लगाया जाता है और चने का प्रसाद लगाया जाता है। जो चना होता है काला चना, वो सिंपल पानी में भिगो कर रख लें एक दिन पहले और फिर उसको फ्राई कर लें आप, उसका प्रसाद लगाया जाता है। आप ध्यान रखें कि आपके यहाँ अष्टमी पुजती है कि नवमी पुजती है, उस तरीके से आप करें। जैसे हमारे यहाँ अष्टमी पुजती है तो अष्टमी के दिन ही हमारे यहाँ हवन वगैरह भी होता है बहुत बड़े स्तर पर। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से ये उपले वाले कटोरियाँ आती हैं, ये बनाकर तैयार की है। और ये जो है गाय के गोबर से हम उपला जो होता है ना उसी से बनाते हैं, थोड़ा सा घी और पानी मिलाकर इसको कटोरी का शेप दे देते हैं, फिर धूप में सुखा लेते हैं। ये बहुत ही आसान होता है जब भी हमें हवन करना हो तो ये जो हवन सामग्री है इसमें भरकर हम रख लेते हैं। इसमें बहुत सारा कपूर और घी होता है जिससे ये अच्छी तरीके से स्टेबल रहती है। और जब भी हमें हवन करना हो तो उसका जो स्टैंड आता है इसमें एक नीचे हम घी की बाती जलाकर रख देते हैं तो ये अपने आप ही जलने लगता है। और जब तक हम पूजा करते हैं जब तक हमारा हवन तैयार हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा मंदिर ऊपर होता है और हम नीचे रहते हैं, किचन नीचे होती है, तो बार-बार उठने की परेशानी होती है, पूजा में बार-बार उठा नहीं जाता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, इस तरीके से आप हवन कर सकते हैं। ये कैसे बनाया मैंने ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। तो आज का जो ये वीडियो है मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, और न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार अपना सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखें और मेरे चैनल को ग्रो करने में मेरी मेरी हेल्प कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।